तो गाइस स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से। आज हमारे पास है देसी राइफल, इसको हम आपको लोड करके बताएंगे और बताएंगे कि ये कैसे लोड होती है और इसका फायर करके बताएंगे। इसको लोड करने के लिए कम से कम दो तीन मिनट लग जाते हैं लोड करने के लिए, और फिर जाके इसका एक फायर होता है और फिर से इसको दो तीन मिनट लोड करने के लग जाते हैं। तो चलिए इसको लोड करके आपको बताते हैं। तो गाइस इसमें हम सबसे पहले डालेंगे बारूद, लगभग एक ढक्कन बारूद डलेगा इसमें। तो गाइस बारूद डालने के बाद हम इसमें कागज़ डालेंगे, कागज़ से इसको ऊपर से बंद कर देंगे हम, और ऊपर से लोहे सी लोहे की राड से इसको अच्छे से दबाएंगे। और अब इसके बीच हम गोलियां डालेंगे। ये देखिए इसमें मोटी गोलियां भी होती हैं, छोटी गोलियां भी होती हैं और इससे भी बड़ी गोलियां होती हैं, जैसा कि हमने बताया था आपको पिछली वीडियो में। तो गाइस गोलियां डालने के बाद भी हम इसमें कागज़ डालेंगे ऊपर से इसको, ताकि ये गोलियां गिर ना जाए, और ऊपर से फिर से हम राड को इससे दबा देंगे। तो गाइस अभी भी ये फायर करने के लिए पूरी तरह से तैयार नहीं हुई है। इसके आप पीछे देखिए, इसमें एक होल है जिस पे बारूद आ चुका है। ये देखिए, ये देख सकते हैं जो हमने बारूद डाला वो इसमें आ चुका है। अब इस बारूद को जलाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी पटास में, पटास की। तो पटास के रूप में हमारे पास ये छोटा सा इसमें पटास भरी हुई है। तो जब हम इसको इसके ऊपर लगाएंगे और जब हम इसको दबाएंगे तो ये हैमर इसके ऊपर गिरेगा और इसके ऊपर गिरने से पटास फटेगी, पटास के फटने से बारूद को आग लगेगी और जब बारूद बारूद को आग लगेगी तो जोरदार धमाका होगा और जो हमने गोलियां डाली हैं वो वो गर्म होके बाहर निकलेंगी। तो चलिए अब हम निशाना लगाएंगे। तो गाइस देख, आप, आप हम दिखाएंगे आपको देसी राइफल की पावर। जो हमने पानी की बोतल भरी हुई है, अब हम इस पर निशाना लगाएंगे तो देखिए इसकी पावर। हैमर को ऐसे करके पीछे करेंगे और फिर ट्रिगर दबाएंगे, ट्रिगर दबा के हैमर ऊपर गिर गया। ये देखिए।
तो गाइस ये देखिए देसी राइफल की पावर, इसने बॉटल को पूरा ही उड़ा दिया है। आगे वाला हिस्सा कहाँ गया हमें कुछ पता नहीं चला। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।